कुरुप्या वीडियो को पूरा देखिएगा अधूरे ज्यान से कोई लाब प्राप्त नहीं होगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा इस साल दो हजार तेईस में जेश्ट मास की पूर्निमा तीन जून दिन शनिवार को पढ़ रही है पूर्निमा की तिथी तीन जून की सुबह शुरू होकर चार जून को समाप्त होगी तीन जून दिन शनिवार को जेश्ट पूर्निमा तिथी का अधिक समय प्राप्त हो र एसे में इस दिन वरत रखना शुब रहेगा क्योंकि इसी दिन चंद्रमा को अर्ग्य दिया जाएगा इस पुरे। पुर्णिमा का प्रिथवी के पानी से एक अनोखान आता है, समुद्र में ज्वार भाटा भी इसी लिए आता है, पुर्णिमा के दिन चंद्रमा सबसे चमकीला दिखाई देता है और इसका सबसे ज्यादा प्रभाव इसी दिन रहता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे सटी। उपाय जो आपके जीवन की तमाम परेशानियों को जड़ से खत्म कर देंगे। कर्ज में घिरे हों आपका कारोबार ठीक से नहीं चल रहा है, शत्रु विरोधी रुकावतें पैदा कर रहे हैं या किसी की नजर लग गई है, किसी गंभीर बीमारी से आपका कोई अपना तरस्थ है, लाल मिर्ची के यह प्रभावशाली उपाय आपको अपनी समस्या से न नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर बताएगा, दोस्तों हम सभी अपने खाने में लाल मिर्च का इस्तिमाल जरूर करते हैं, जो हमारे खाने का जायका बढ़ा देती है, लाल मिर्च से रसोई घर में ही नहीं, बलकि जीवन में आने वाली सम स्याओं से निजात पाने के लिए भी इस्तिमाल की जाती है, यहाँ आपकी किसमत भी बदल सकती है, लाल मिर्च का इस्तिमाल करके लोग कई परिशानियों को दूर कर दे। धन की सारी मुश्किलें हल हो अगर आपके पैसे कहीं किसी के पास फस गए हैं या कर्ज नहीं उतर रहा है, पैसे हाथ में टिकते नहीं है, ऐसी जो भी धन से जुड़ी परेशानी हो उसके निवारन हेतु सूर्य देवता से प्रार्थना करें, फिर वहीं पर हनुमान चालिस का पाठ कर लें, वहां बैठने की सुविधा न हो तो आप घर के अंदर जाकर भी यह, कर सकते हैं, ये उपाय आपको लगातार 21 या फिर 27 दिन तक करना है, आप पुरुष हैं, तो 27 दिन और अगर महिला है, तो 21 दिन करना है, अगर आप इतने दिन तक लगातार यह नहीं क कर पाते हैं, बीच में कभी आप घर से दूर हैं, या कोई और समस्या है, तो आपके लिए आपके बदले में आपके परिवार का व्यक्ति इस कालावधी को पूर्ण कर सकता है, किसी शुभ काम या इंटरव्यू में जाने से पहले घर की दहलीज पर 5 मिर्च रखें, पेरि प्ति के खुद के जीवन को तहस नहस कर दी है, और उनके जीवन में भी खलबली मचा दी है, अकसर कुछ लोगों से दूसरों की उन्नती देखी नहीं जाती जलना उनके स्वभाव में ही होता है, उनकी नकाराक मकता आपके जीवन पर असर डालती है, आपके कामकाच पर उ जात दिला सकता है, तो जब भी आपको लगे की शत्रू आपको ज्यादा परेशान कर रहे हैं, आपके व्यापार व्यवसाय पर नकारात्मक प्रभाव डाल रहे हैं आपकी दुकान ने, की चल रही है या कार्याले में आपके सहयोगी चुबली कर रहे हैं, तो किसी या शनिवार की रात आप यह उपाय करें, ऐसे उपाय टोटके मंगलवार और शनिवार की रात ज्यादा सफलता देते हैं, आप पांच सूखी लाल मिर्च ले लें, उनको अपने उल्टे हाथ में यानि बाएं हाथ में लेकर शत्रू का नाम लेते हुए पांच बार अपन गार दें उपर से मिक्टी डाल कर उसे ढख दें और फिर बिना पीछे मुड़े घर चले हैं। इस उपाय से शत्रू अपने आप ही शान्त हो जाएंगे, बिल्कुल परिशान नहीं करेंगे, सिर्फ इतना ध्यान रखें कि ये उपाय आप अकेले में करें, देर शाम दिया सुभा जल्दी आप इसे कर सकते हैं, ताकि आपको कोई रोक नहीं, तो के नहीं, ये उपाय करते समय किसी के बाधा उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। छोटा भाई करें एक-एक कर मिलती चली जाएगी। आप देखेंगे आपके कारियों में आ रही विधन बाधाएं दूर होती जाएंगी, किसी की भी नजर या बद्दुआ के दोश से मुक्ती मिल जाएगी। कभी कभी हमारे परिवार में कोई व्यक्ती बीमार पढ़ जाता है, कभी बीमारी समच नहीं आती तो कभी दवाकाम नहीं करती वो जल्दी खीक ही नहीं हो पाता है। इसे में लाल साबुत में रिच थोड़े से काले तिल फिटकरी के छोटे साथ टुकडे और जायफल जायफल की जगह काली मिर्च भी ले सकते हैं, इन सब को एक लाल। कपडे में बांध कर पोटली बना लें। फिर किसी शुक्रवार की रात में जो व्यक्ती बीमार है उसके सिरहाने रख दें। अगले दिन यानी शनिवार की सुभा उस पोटली को पीपल के पेड़ के नीचे चुपके से रखा है, पीछे मुर कर न देखें इस से उस अंज परेशानिया आ रही हैं, तो एक लाल कपडे में पांच सुखी लाल मिर्च बांध कर बिस्तर के नीचे रख दें, अगले दिन इसे नदी में प्रवाहित कर दें, इससे आपकी समस्या का समाधान हो सकता है। दोस्तों लाल मिर्च के बीच में अनोखी शक्तिया होती है। बस ये उपाय करते समय आपको कोई टोके नहीं, आपका कामकाज बिना बाधाओं के निरंतर बढ़ता चला जाएगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको यह विडियो पसंद आया है, तो विडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दवाई का ताकि आने वाला नौलेज एबल विडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों मिलते हैं, अगले विडियो में तब तक के लिए गुरबाई थैंक्स, और वाचिंग माई विडियो